Hello everyone, welcome again. आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Dada Saheb Phalke life time achievement award जो रिसेंटली अभी Asha Parekh को दिया गया है 2022 में। 2021 में किसको दिया गया, 2020 में किसको दिया गया और दादा साहेब फाल्के से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसे आज हम पढ़ने वाले हैं। बहुत ही शॉर्ट एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, बस आपको ध्यान से देखना है, आपको सारे पॉइंट्स याद हो जाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं अबाउट दादा साहेब फाल्के। सो दादा साहेब फाल्के को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कहा जाता है और इन्होंने ही इंडिया की फर्स्ट साइलेंट फिल्म राजा हरीशचंद्र जो थी वो 1913 में रिलीज़ की थी। ओके, इन्होंने ही प्रोड्यूस किया था और इन्होंने ही डायरेक्ट किया था। किसने? दादा साहेब फाल्के ने, राइट। तो दो क्वेश्चन आपको याद रखना है कि फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है? दादा साहेब फाल्के को कहा जाता है। और इंडिया की जो फर्स्ट साइलेंट फिल्म थी कौन सी? राजा हरीशचंद्र। किसने डायरेक्ट की थी? 1913 में दादा साहेब फाल्के ने, ठीक है। अब हमें कैसे याद रखना है फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कौन हो गए? दादा साहेब फाल्के हो गए, ठीक है। अब पहली जो फिल्म थी राजा हरीशचंद्र थी, तो कैसे रिलेट करना है? दादा लिखा ना, तो दादा यानी कि हम लोगों के ग्रैंडफादर। तो जो दादा जी होते हैं वो तरह तरह के हमें मोरल वैल्यू सिखाते हैं ना, तरह तरह, तो तरह तरह से याद रखना है आपको तेरह, ओके, सो 1913। और क्या सिखाते हैं कि हमें हमेशा सत्य बोलना चाहिए। अब हरिश्चंद्र को कहा जाता था ना कि वो बहुत सत्यवादी थे, सच बोलते थे, सो राजा हरिश्चंद्र, ठीक है। जो राजा हरिश्चंद्र मूवी आई थी 1913 में आई थी, किसने रिलीज़ की थी? दादा साहेब फाल्के ने ही रिलीज़ की थी, ठीक है। किस पे बेस्ड थी? ये हिंदू माइथोलॉजी पे बेस्ड थी, राइट। तो आपको याद रखना है, ओके। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब 2022 से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे हम देखने वाले हैं, राइट। सो मैं कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से ये टाइप नहीं कर पाई कंटेंट, बट आई होप आप लोग को ऐसे भी समझ आ जाएगा। कुछ भी प्रॉब्लम लगे आपको तो कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट है Dada Saheb Phalke award 2022। तो इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे हम देख लेते हैं। तो कौन सा एडिशन था इस बार का जो अवार्ड दिया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड का? 52, ओके, यानी कि बावनवा था, राइट। कौन सा एडिशन था? 52। अनाउंस किया था इस अवार्ड को ministry of information and broadcasting ने। और हमारे मिनिस्टर कौन है इस time? Information and broadcasting minister कौन है? अनुराग ठाकुर है, राइट। सो इंडिया का ये हाईएस्ट ऑनर होता है, कौन सा अवार्ड? Dadasaheb Phalke award, ठीक है। पहली बार इसको दिया गया था 1969 से इसकी शुरुआत की हुई थी। किसको दिया गया था? देविका रानी को दिया गया था, ठीक है। अब हमें ये पॉइंट्स कैसे याद रखना है? अभी जो Dada Saheb Phalke award में आउटस्टैंडिंग लाइफ टाइम अचीवमेंट जो अवार्ड मिला है 2022 का, वो Asha Parekh जी को मिला है, ठीक है। अभी हम उसको आगे पढ़ेंगे। अब हमें कैसे याद रखना है कि इस अवार्ड को प्रेसिडेंट ने दिया, ठीक है। तो ये अवार्ड बहुत बड़ा अवार्ड है, तो उसको किसी न किसी अच्छे से भवन में दिया होगा, है ना। तो अच्छे से भवन, तो भवन से याद रखना है आपको भवन बावन, तो बावन यानी कि 52, ओके। सो इस बार का कौन सा एडिशन था? ये 52 था, राइट। अब पहली बार इसको कब इंस्टीट्यूट किया गया? 1969 से। तो कैसे याद रखना है ना, अब जो भी एक्टर एक्ट्रेस ओल्ड हो जाते हैं ऑब्वियसली वो अपना लाइफ टाइम देखेंगे कि हमने लाइफ टाइम क्या काम किया, तो वो बिल्कुल अपने लाइफ के एंड के दिनों में ही देखेंगे ना, तो यानी कि ओल्ड एज में, तो ओल्ड एज यानी कि सेवेंटी लगभग, ठीक है। तो बस सेवेंटी से एक कम, तो यानी कि सिक्सटी नाइन, राइट। सो 1969 में इसको पहली बार देना स्टार्ट किया गया और पहली बार किससे मिला? देविका रानी को मिला, ठीक है। तो अब लाइफ टाइम देखा गया कि किसने बहुत अच्छे से काम किया, तो किसको कनेक्ट किया गया, किसको उठाया गया? रानी को, ठीक है। तो रानी से रिलेट करना है देविका रानी, ठीक है। So first time in the year 1969 में किसको मिला? देविका रानी को मिला Dada Saheb Phalke award life time achievement का। ओके, नेक्स्ट पॉइंट अब आ जाता है, ये जो प्राइज़ है Dada Saheb Phalke award, इसमें आखिर दिया क्या क्या जाता है? तो एक गोल्डन लोटस का आपको प्राइज़ मिलेगा, एक शॉल देखने को मिलेगा और एक कैश प्राइज़ आपको मिलेगा दस लाख रुपए का, ठीक है। सो इसमें टेन लाख रुपए दिए जाते हैं, गोल्डन लोटस मिलता है और एक शॉल मिलती है, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा कि पहली बार किसको दिया गया? देविका रानी को। अब पहले पर्सन जिन्हें मिला Posthmously यानी कि मरणोपरांत किसे दिया गया आफ्टर डेथ, तो पृथ्वीराज कपूर को मिला, ठीक है। अब पहली बार दिया गया एक रानी को, फिर मरणोपरांत में दिया गया एक राजा को, तो राजा से याद रखना है आपको राज, सो पृथ्वीराज कपूर को, ठीक है। तो पृथ्वीराज कपूर को मिला था first person to be awarded the Dada Saheb Phalke award posthumously, कौन? पृथ्वीराज कपूर। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। सो नेक्स्ट पॉइंट अब आ जाता है हमारा 2022 में किसे दिया गया? तो 2022 में दिया गया Asha Parekh को, और कौन से ईयर के लिए? 2020 के लिए दिया गया, ठीक है। सो 2020 के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है किसको? Asha Parekh को 2020 का। ड्यू टू कोविड की वजह से नहीं मिल पाया, नहीं डिस्ट्रीब्यूट हो पाया, तो 2022 में दिया गया, ठीक है। अब कैसे याद रखना है ना, यहाँ पे 22 लिखा है तो आप भूल जाओगे 22 में किसे मिला था, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए 22 में किसे मिला था, तो 22 करना है हमें कैसे, 22 भाई है ना। तो दादा जो होते हैं उनको कई जगह भाई को दादा भी कहा जाता है, ओके। तो कई जगह भाई को दादा भी कहा जाता है ना। तो अब किसी का भाई है, दादा है, तो हमेशा जो छोटे होते हैं ना अपने बड़े भाई से हमेशा आस रहती है ना कि मेरा भाई तो ये काम कर ही देगा, तो आश, तो आश से क्या हो जाएगा? Asha Parekh, ठीक है। सो 2022 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको दिया गया in outstanding contribution to Indian cinema? Asha Parekh को, राइट, याद रखना है आपको, ठीक है। ये पॉइंट तो हमने पढ़ लिया कि पहली मूवी थी राजा हरीशचंद्र, किसने डायरेक्ट की थी और प्रोड्यूस की थी? दादा साहेब फाल्के जी ने। ओके, अब ये जो Asha Parekh है इनसे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इनको central board of film certification यानी कि सी बी एफ सी का अध्यक्ष बनाया गया था 1990 से 2001 तक। ओके, और ये कौन से स्टेट को बिलोंग करती है? तो ये कर्नाटका को बिलोंग करती हैं, ठीक है। तो इनको कब हेड बनाया गया था central board of film certification का? 1998 टू 2001 तक। ओके, याद रखना है आपको। तो यहाँ पर आप 1913 में जो इंडिया की first full length film release हुई थी राजा हरीशचंद्र silent movie, इसका वो आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, कि 2021 में और 2020 में किसे दिया गया। तो 2021 में दिया गया था Rajnikant को फॉर ईयर 2019। और ये कौन सी मूवी से बिलोंग करती हैं, तो साउथ इंडियन की जो तमिल लैंग्वेजेस की मूवीज़ होती हैं उसको ये बिलोंग करते हैं, बहुत फेमस है, जानते ही होंगे आप लोग। 2020 में दिया गया Amitabh Bachchan को, ओके, और इन्हें भी मिला था 2018 के लिए। अब कैसे याद रखना है, दादा लोगों के टाइम ज़्यादा राजा वगैरह देखने को मिलते थे, बट इस टाइम जो राजा वगैरह अगर कहीं आप देखो, अब तो स्टेट में, अब तो हर एक कंट्री में प्रेसिडेंट और पीएम हो गए हैं ना, बहुत कम ऐसे दो एक ही कंट्रीज़ रह गई हैं जहाँ पर अभी भी राजा या रानी बनाए जा रहे हैं, ठीक है। तो दो एक ही, तो याद रखना है आपको, दो एक ही राजा या रानी बनाए जा रहे हैं। तो राजा यानी कि राजा रजनी, ओके, सो Rajnikant हो जाएंगे। सो इस टाइम जो डिफरेंट कंट्रीज़ है उसमें दो एक ही राजा आपको देखने को मिलेंगे। तो दो एक यानी कि 2021 में किसे दिया गया था, Rajnikant को, ठीक है। 2020 की बात हो रही है, तो 2020 में कैसे याद रखना है, 20 को लेट करना है बस से, ठीक है। तो अगर आप अपने दादाजी वगैरह को कहीं बस से लेके जा रहे हो कहीं ट्रैवलिंग पे, तो उनको बहुत ज़्यादा बचा के रखना पड़ेगा, है ना। बस में बहुत ज़्यादा झटके लगते हैं ना, तो बचा के, तो बचा बच्चन, सो Amitabh Bachchan, राइट। तो 2021 में दिया गया था Rajnikant को और 2020 में दिया गया था Amitabh Bachchan को 2018 का, ठीक है। सो रिसेंटली अभी 2022 का outstanding lifetime contribution to Indian cinema award किसको दिया गया, Asha Parekh को दिया गया। 2021 का Rajnikant को और 2020 का किसको दिया गया, Amitabh Bachchan जी को, ठीक है। सो video यहाँ पे एंड होता है। I hope आप लोग को सारे पॉइंट समझ में आया होगा। तो video अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, ओके। pdf के लिए आप learn with tricks channel से जुड़ सकते हैं। अब आगे आने वाले वीडियोस में हम current affairs पढ़ने वाले हैं सितंबर के, तो वेट करिएगा उस video का। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट video में। Thanks for watching.